Hey guys, welcome back to our channel Shan auto. Finally बहुत टाइम बाद रॉयल एनफील्ड की तरफ से एक न्यू बाइक की न्यूज़ सामने आई है। कंपनी ने रिसेंटली एक 650 सीसी बाइक के नाम को ट्रेडमार्क करवाया है Interceptor Bear 650 के नाम से, जो एक सिंगल एग्जॉस्ट वाला रॉयल एनफील्ड का सबसे लाइटेस्ट 650 बाइक होने वाली है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम रॉयल एनफील्ड की upcoming new 650 Interceptor Bear model के बारे में बात करने वाले हैं कि अब तक जो है हमको इस बाइक के स्पेसिफिकेशन, फीचर्स के बारे में कितना कुछ पता चल पाया है एंड ये बाइक आपको कितने दिनों के अंदर लॉन्च होते हुए देखने को मिल सकती है। सबसे पहले आपको बता दूं, रॉयल एनफील्ड अपने इस Interceptor Bear नाम को एक स्क्रैम्बलर 650 के लिए यूज़ करने वाली है, जिसे ऑलरेडी टेस्टिंग के दौरान दो से तीन बार स्पॉट किया जा चुका है, इंडियन और एब्रॉड दोनों ही रोड पर। बाइक के टेस्ट म्यूल में ये क्लियरली देखा जा सकता है कि स्क्रैम्बलर 650 इंटरसेप्टर 650 पे ही बेस करके बनाई जा रही है, जिस वजह से इसका मेन फ्रेम, फ्यूल टैंक का डिज़ाइन, इंजन आपको एग्जैक्ट सेम ही देखने को मिल जाएगी। लेकिन बाइक के अंदर कुछ एलिमेंट्स आपको अलग देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि बाइक की अपग्रेडेड सस्पेंशन सेटअप और exhaust system. New Interceptor Bear model में सस्पेंशन ड्यूटीज दी गई है फ्रंट की तरफ अपसाइड डाउन फ्रंट फॉक्स के ऊपर, जहां ओरिजिनल इंटरसेप्टर मॉडल में आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट फॉक ऑफर की जाती है। बाइक के रियर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। रियर सब फ्रेम को थोड़ा अपवर्ड रखा जाएगा एंड सबसे बड़ा डिफरेंस है कि एक 650 सीसी ट्विन सिलेंडर इंजन होने के बावजूद भी बाइक में सिंगल एग्जॉस्ट ही देखने को मिलेगा, जिसमें दो एग्जॉस्ट हेडर्स तो होंगे बट इन दोनों को एक सिंगल एंडिंग में जोड़ दिया गया है, जिस वजह से बाइक का ओवरऑल कर्ब वेट आपको थोड़ा कम देखने को मिलने वाला है। बाकी आपको बाइक में एलईडी टेल लाइट दी जाएगी, एलईडी हेडलाइट होंगे, ब्लॉक पैटर्न्स के टायर्स दिए जाएंगे, सिक्स स्पीड गियर बॉक्स और स्लीपर असिस्ट क्लच भी देखने को मिलने वाली है। एंड इंजन आपको इसमें इंटरसेप्टर 650 वाला ही दिया जाएगा, 648 सीसी की एयर ऑयल कूलिंग सिस्टम वाली इंजन, जो 47 bhp तक की मैक्सिमम पावर और 52 Nm तक का टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। लेकिन इस इंजन को बाइक में थोड़ा अलग से ट्यून किया जाएगा एक डिफरेंट कैरेक्टर देने के लिए। बाइक में मीटर कंसोल आपको फुल्ली डिजिटल में ऑफर किया जाने वाला है, जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और turn by turn navigation optional होगा हंटर 350 के जैसा। सो दोस्तों, ये सब फीचर्स के साथ बाइक आपको 2024 में लॉन्च होती हुई देखने को मिलने वाली है, लगभग 3.5 से 3.7 लाख एक शोरूम प्राइस टैग के आसपास।